प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 4.3 के उदाहरण। देखिए पहला उदाहरण, इसमें हमें समीकरण हल करना है जिसमें चर p है। समीकरण इस प्रकार है, बारह पी माइनस पाँच बराबर पच्चीस। तो सबसे पहले चर पद के अलावा जो ये संख्या है इसे हमें हटाना है। तो संख्या है माइनस पाँच, तो बच्चों माइनस पाँच के पास में यदि हम प्लस पाँच लिख देंगे यानी पाँच जोड़ देंगे तो ये संख्या इसका मान शून्य हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हम एक पक्ष में तो केवल जोड़ नहीं सकते, इसलिए अपन क्या करेंगे कि दोनों पक्षों में पांच जोड़ने पर क्या लिखेंगे अपन, पहले चरण में दोनों पक्षों में पांच जोड़ने पर, देखिए माइनस पांच ये लेफ्ट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड ये, तो हमने पढ़ा है समीकरण के दोनों पक्षों में यानी लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में समान संख्या जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, समान संख्या से गुणा कर सकते हैं या भाग दे सकते हैं। तो समान संख्या हमने दोनों तरफ पाँच पाँच जोड़ दिए। ठीक है, अब आप देखिए माइनस पाँच प्लस पाँच इसका मान तो शून्य हो गया, तो यहाँ बचा केवल बारह पी। तो लेफ्ट हैंड साइड में बारह पी बराबर पच्चीस प्लस पाँच यानी तीस। अब आप देखिए हमें तो केवल p का मान बताना है, तभी तो समीकरण का हल होगा। भाई समीकरण किस रूप में, चर का क्या नाम है इसमें, p है, तो हमें तो p का मान बताना है। ये है बारह पी का मान, तो अपन क्या करेंगे दूसरे चरण में भाग देंगे। किसका भाग देंगे, आप देखिए बारह पी, तो p से ये बारह गुणा हो रखा है, तो बारह कब गायब हो जाए, जब अपन इसमें बारह का भाग देंगे। ठीक है ना, तो अपन यहाँ लिखेंगे दूसरे चरण में दोनों पक्षों में बारह का भाग देने पर, देखिए बारह पी बराबर तीस, दोनों तरफ बारह का भाग देंगे, बारह से बारह कैंसिल, पी बराबर तीस बटा बारह। इसे अब सरल कर लेंगे, यानी समान संख्या का अंश व हर दोनों में भाग जाता हो तो ध्यान दीजिए छह का भाग जा रहा है, छह पाँच तीस, छह दूनी बारह बराबर पाँच बटा दो। तो समीकरण का हल क्या हो गया, p बराबर पाँच बटा दो। ठीक है बच्चों, देखिए अगला उदाहरण।
अगला उदाहरण है चार एम चार ब्रैकेट में है एम प्लस तीन बराबर अठारह। बच्चों इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, कोष्टक के अतिरिक्त जो संख्या है उसका भाग देना पड़ेगा, तभी तो ये है ना कोष्टक हटेगा इसमें। तो अपन क्या करेंगे, दोनों पक्षों में जैसे कोष्टक चार से गुणा है ना, तो अपन लिखेंगे दोनों पक्षों में चार का भाग देने पर, यहां लिखेंगे अपन दोनों पक्षों में चार का भाग देने पर। देखिए ये दोनों पक्षों में अपन ने चार का भाग दे दिया, ठीक है। तो चार से चार कैंसिल, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचा, m प्लस तीन बराबर अठारह बटा चार। अठारह बटा चार को बच्चों सरल भी कर सकते हैं अपन, दो का भाग जा रहा है नौ, नौ दूनी अठारह, दो दूनी चार, तो यहां बच गया नौ बटा दो। अब आप देखिए चर के अतिरिक्त जो संख्या है इसे हटाना है। बच्चों अभी तक अपन ने क्या किया था, जैसे पूर्व के उदाहरण में कि भाई जैसे चर के अतिरिक्त जो संख्या है अगर प्लस में है तो उसके समान संख्या को घटा देंगे, अगर माइनस में है तो उसके समान संख्या को जोड़ देंगे, ऐसा ही तो काम करते थे। यहाँ पर आप अब अपन नया सीखेंगे ट्रांसपोज यानी पक्षांतरण करना। जैसे यहाँ जो संख्या है ये एक पक्ष लेफ्ट हैंड साइड, ये दूसरा पक्ष है राइट हैंड साइड। जब एक पक्ष से दूसरे पक्ष में जब संख्या या चर अपन दूसरे तरफ भेजते हैं या दूसरी तरफ से अपनी ओर लाते हैं तो उनके चिन्ह में परिवर्तन होता है। संख्या वही रहेगी, उनके चिन्ह में परिवर्तन हो जाएगा। जो प्लस की है वो माइनस की हो जाएगी या जो माइनस की है वो प्लस की हो जाएगी। पक्ष बदलते ही संख्या का चिन्ह बदल जाएगा। ध्यान दीजिए, जैसे लेफ्ट हैंड साइड में m है जैसे कि जैसे ही, राइट हैंड साइड में नौ बटा दो है जैसे कि जैसे, प्लस तीन, देखिए ये अभी लेफ्ट हैंड साइड में है, अब अपन उसे राइट हैंड साइड में ले जा रहे हैं, दूसरी तरफ ले जा रहे हैं इस तरफ, तो ये प्लस तीन हो जाएगा माइनस तीन। समझ रहे हैं ना? पक्षांतरण में एक संख्या जब एक पक्ष से दूसरे पक्ष की ओर जाती है, जब अपन उसका पक्ष बदलते हैं या दूसरे पक्ष से पहले पक्ष की ओर लाते हैं तो चिन्ह बदल जाता है। ठीक है, जैसे अपने यहाँ प्लस तीन था, दूसरे तरफ ले गए तो माइनस तीन हो गया। अब इसे सरल कर ले तो m का मान आ जाएगा ले सब दो, दो का भाग दो में एक बार, इसलिए नौ गुणा एक, यानी अंश की संख्या को एक से गुणा कर देंगे। जो बीच में साइन है वो है जैसे कि जैसे, तीन को अपन तीन बटा एक लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? एक का भाग दो में दो बार, तो अंश की संख्या तीन गुणा दो।
इसे सरल करने पर नौ को एक से गुणा करने पर नौ माइनस तीन दूनी छः बटा दो, नौ में से छः घटाने पर तीन, तीन बटा दो, एम का मान आ गया तीन बटा दो। चार एम है, जब एम का मान आ गया इसका मतलब समीकरण का हल क्या है, एम बराबर तीन बटा दो। ठीक है बच्चों, देखिए अगला उदाहरण, माइनस दो ब्रैकेट एक्स प्लस तीन बराबर आठ, ब्रैकेट किस संख्या से गुणा हो रखा है, आप उस संख्या से दोनों पक्षों में भाग दे दें, जिससे कि आपका सरल हो जाएगा, कोष्टक हट जाएगा। देखिए यहाँ माइनस दो से गुणा है तो अपन क्या लिखेंगे, माइनस दो से दोनों पक्षों में भाग देने पर, तो ठीक है बच्चों, दोनों तरफ भाग दे दें दोनों पक्षों में माइनस दो का, तो ये लीजिए लेफ्ट हैंड साइड में माइनस दो का भाग, ये राइट हैंड साइड इसमें भी माइनस दो का भाग, माइनस दो से माइनस दो यानी चिन्ह है कैंसिल, दो से दो कैंसिल, यहाँ क्या बचा लेफ्ट हैंड साइड में एक्स प्लस तीन और इधर बचा है आपका आठ बटे दो और ये माइनस का साइन, आठ में दो का भाग जाएगा चार बार, ये माइनस का साइन। ठीक है, अब आप देखिए समीकरण अपना इस रूप में ही तो है, प्लस तीन एक्स प्लस तीन बराबर माइनस चार, चार के अतिरिक्त संख्या तीन, प्लस के तीन है, अपन इसे दूसरी तरफ राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, प्लस का तीन उधर जाने पे माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इस बात का ध्यान रखना आपको। लेफ्ट हैंड साइड में चर है जैसे कि जैसे, राइट हैंड साइड में माइनस चार ये है जैसे कि जैसे लिख दिए। अब ये प्लस तीन है ना, राइट हैंड साइड में जाएंगे तो माइनस के तीन हो गए बच्चों। अब देखिए, अब x बराबर माइनस चार माइनस तीन, हमने पढ़ा है कि समान चिन्ह की संख्याएं हमेशा जुड़ती है, तो ये दोनों माइनस चिन्ह की संख्याएं ऋणात्मक है कि नहीं है, तो माइनस चार माइनस तीन दोनों जुड़ेगी तो चार और तीन सात और माइनस का साइन, तो x का मान कितना आ गया, x बराबर माइनस सात। यही समीकरण का हल है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार के प्रश्न आप भी हल करने का प्रयास कीजिए। अब देखिए आप हल से समीकरण बनाना, अभी तक अपन ने क्या किया है, समीकरण दिया हुआ है उसका अपन ने हल ज्ञात किया है। अब है इसका उल्टा, हल दिया हुआ हो उससे समीकरण बनाना। एक बार देखिए, अब समीकरणों को केवल हल ही नहीं कर सकते अपितु उनको बना भी सकते हैं। आपने ये देखा है कि एक दी हुई समीकरण का आप केवल एक ही हल प्राप्त करते हैं। अभी तक अपन ने जितने भी उदाहरण या प्रश्न किए उन सब का केवल एक ही हल प्राप्त होता था।
लेकिन एक दिए हुए हल से आप अनेक समीकरण बना सकते हैं। देखिए अपन प्रयास करेंगे कि एक दिया हुआ हल है उससे कितने समीकरण बना सकते हैं। जैसे एक हल है x बराबर पाँच, ठीक है, अब इससे हमें समीकरण बनाने हैं। तो देखिए अब इससे पहले एक समीकरण बनाते हैं, दोनों पक्षों को आप तीन से गुणा कर दीजिए। क्या लिखेंगे? दोनों पक्षों को तीन से गुणा करने पर, यहाँ तीन है तो देखिए तीन गुणा एक्स, तीन गुणा पांच, तो ये हो गया आपके तीन एक्स बराबर पंद्रह। अगले चरण में क्या करें, आप दोनों पक्षों में समान संख्या जोड़ें या घटाएं, ये आपकी मर्जी पर निर्भर करता है। इसीलिए जैसा आप लिखेंगे उसी प्रकार से समीकरण बनेगा। जैसे अगर आप लिखते हैं कि दोनों पक्षों में चार जोड़ने पर, तो देखिए तीन एक्स प्लस चार और पंद्रह प्लस चार, तीन एक्स प्लस चार बराबर उन्नीस, ये समीकरण बन गया। भाई ये हल था, इससे ये समीकरण बन गया। ये मान लीजिए पहला समीकरण बना है। अब हमें इससे और समीकरण बनाने हो तो क्या करेंगे बच्चों, देखिए पहला चरण तो आप है जैसे रहने दीजिए। दूसरी स्थिति में आप ये है तीन एक्स बराबर पंद्रह, अब इसमें दोनों पक्षों में कोई संख्या घटाएं। मान लीजिए आप दोनों पक्षों में से पांच घटाने पर तो तीन एक्स बराबर पंद्रह, ये तो यहां तक है। दूसरे चरण में मैं चेंज कर रहा हूं, इसके जगह मैं क्या लिखूंगा, दोनों पक्षों में पांच घटाने पर, तो देखिए दोनों पक्षों में से पांच घटाएंगे तो तीन एक्स माइनस पांच बराबर पंद्रह माइनस पांच, दोनों पक्षों में से घटा दिए ना, पांच पांच घटा दिए, तो यहां क्या बचा, तीन एक्स माइनस पांच बराबर पंद्रह में से पांच गए दस, ये दूसरा समीकरण। इसी प्रकार आप अलग-अलग संख्याओं से गुणा करेंगे, अलग-अलग संख्याएं जोड़ेंगे घटाएंगे तो समीकरण भी अलग-अलग बनेंगे। तो आप देख रहे हैं कि नहीं, हल एक ही लेकिन उसे समीकरण विभिन्न प्रकार के अपन बना सकते हैं। बच्चों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप घर पर अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद।